मित्रो जय माता दी आप देखने धर्म सिक्षा धर्म सिक्षा में हरोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजीरूं आज का संपून रासी फल लेकर ये संपून रासी फल है सनीवार यानि की 28 मई 2022 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संपथ 2089 जेस्ट मास कृष्ण फक्ष की 13 तक रहने वाला है तदुप्रान फिर 14 तक आरंब हो जाएगी तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विष्टार प्रूवक जान सकते हैं एक एक मोहरतो गया में जान सकते हैं आज के संपून रासीफल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासीफल साथ हम जानेंगे आज का सुब समय असुब समय दिसासूल सुब खादे रासी उनसर क्या खादे पतात आपके लिए सुब रहेगा रासी उनसर कौन सा रंग सुब रहने वाला है रासी उनसर कौन सा लखी निमराप के लिए रहने वाला है तो वीडियो में हमारे साथ अंत्तक बने रही है ताकि आपको संपून रासी फल के जानकारी हो पाए रासी फल का वीडियो पसंद आए जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें साथी कमेंट बॉक्स में जह माता दे तो जोड लिखें मित्रों आज के बारा रासी का रासी फल आपको बता नाराम करूँ उससे पहले आए एक नज़र डालें आज के गरहों के इस्तिती पर क्योंकि गरहों के स्थिति पर ही पूरा का पूरा रासी पर निर्भर करता है आज चंद्रमा सुक्र और राहू तीनों एक साथ मेश रासी में सूर्य, बुद्ध के साथ व्रेश रासी में, केतु तुला रासी में सनी कुम रासी में गुरू मंगल के साथ मीन रासी में विराजित है तो इनी सभी गरहों का मिलाद लाहाल आज के रासी फ्लम हम जानेंगे तो आई ये बात करेंगे पहली रासी मेश रासी की मेश रासी मेश रासी में चंद्रमा पर्थम अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको आपके दोस्तों का सहीयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निरने भाउक दावस ना लें ऐसे निरने उसे आप परिसान में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती हो सकती है आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीच मनमटाव बर सकता है अगर आज पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कारियाप करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी आज आपको आपके सहकरियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का क्रेडिट भी लेने का प्रियास करेंगे आज किसी सुनूशनाई बातों पर आँख मूंद कर भरोजा ना करें सच्चाई को पर्खें तब ही आगे बनें व्यापार अधन की बातकर व्यापारियों को आज कोई भी निर्णे बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनूतियों का सामना आपको करना पर सकता है तो इसके लिए पहले सही सचेत रहें अगर कहीं निवेश करने का मन बना रहें स्वास्त की बातकर आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए चिन जातकों को हाई ये लो ब्लेट प्रेसर के सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समझ की बातकर आज अपने जीवन साथी के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और विवाहिट जातक प्रेम समझ में कोई भी नेरा इस्ता बनाने से पहले सामने वाले को जोर परक है आज आपके प्रेम समझ में किसी प्रकार की चिनता उत्पन नहों सकती है आज के नेग केला खाएँगे तब के लिए सुव रहेगा चोटी मोटी परिशानियां आएंगी लेकिन उन परिशानियों पर विजए प्राप्त करने की कोशिश करें कुछ नवे विचार आपके लिए फाइदे मंद सावित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहीं न कहीं मिलेगा बिना जांच परताल किये किसी वेबसाई या कानुमी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुश्किलों में पढ़ सकते हैं व्यापार अधन की बातकर आज आपको व्यापार में लाव होगा व्यापार में जो भी आपके प्रति दंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जूरा तक नोकुली कर रहे हैं उनके लिए आज की नच्छा रहने वाला है आपके सीनियर या बॉस आपके कारी से प अपने परहाई पर ध्यान दें स्वास्ति की बातकेत आज आपको मौस्पी विवाणियों को लेकर सतर्कता रखनी चाहिए आपके साररिक और मांसिक विवाणी की जर आज आपका दुख हो सकता है व्यायाम करें खुली हवा में ठालें आपके स्वास्ति के लिए अच्छा र रहेगा आपके लिए आज का सुब्रग निलारंग लकी नंबर 11 रहेगा बात करेंगे मिथुन रासिकी मिथुन रासिम चंदर्मा तीसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा आपके जोरत मन्द भ भोजन का अनन्द उठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के या धार्मिकारी करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फैमी के कारण आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लराई हो सकती है तो यहां भी सावधानी बढ़त हैं उनको ऑफिस में ऐसे लोगों से साभान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी च्छवी विगारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज की मिलाल्दा रहने वाला है पढ़ाई से आपका ध्यान भटक सकता ह है ऐसे वे अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा स्वास्त की बात करते आज आपका स्वास्त चारहने वाला है चुस्ति और फूर्ति का अनुभव करेंगे लेकिन आपको मौस्मी विवानियों से सजेतरह न चाहिए प्रेम समन की बात करते आज आज आप किसी पर भी अपनी बात थोपने की कोशिस ना करें यहां से आपको नुक्सान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ आपको अच्छे समन बना के रखने का प्रयास करना चाहिए क्योंकि उनसे लराई जगरे के संभावना भी बन रही है सांती से अगर काम लेंगे तब के बहुत सारे काम बन भी सकते हैं अपने लगन और आत्म विश्वास से आप अपने कारियों को बहता धंग से कर पाएंगे जूजा तक मीडिया से जूरे हुए उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है बात केंगे व्यापार और धनकी तो आज आपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारिक छेतर में स्तिती को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और किर्थी में विरधी होगी आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें से आपको फायदा होगा नोकरी करने वर जात्कों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद बढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आपको सभने निश्चित तोर पर रखनी चाहिए अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन भी रखना चाहिए विद्यार्थी की बात के तो आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुबफनों की प्राप्ति होगी तो डटकर मेनत करें सफलता मिलेगी स्वास्त की बात के जिन जात्कों को जोरों का दर्द रहता है उन्हें आज परेशान ही हो सकती है आज आपका ब्लड प्रेसर नौर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा प्रेम समन्त की बात केट आज अपने जीवन साथी के साथ किसी दूसरे व्यक्ति की वज़ा से आपके विवाद उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी इसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जोड़ जाने आज किन मसूर की दाल खाएंगे तब के लिए सुप रहेगा आपके लिए आज का सुप रंक्स लेटी कलर लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे अब सिंग रासे की सिंग रासीम चंदरमा आज पांचमें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आज आपको कई परकार के परेसानियों से मुक्ति मिल सकती है करात्मक कारियों में आपके रुची बढ़हेगी आपके व्यक्तिति में सकारत्मक बदलाओ आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय ज़रूर बिताएं और उनकी मन हिस्तिति को समझें इससे आपको असीम मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुधा हैं तो आपके सोसलाल पक्स से किसी के साथ वादिवाद हो सकते हैं तो यहाँ पर साब धानी बढ़ते हैं आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंदित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रूची समझनी होगी बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरीद भी करें व्यापार और धन की बातकर व्यापारियों के लिए आजके अच्चा रहने वाले हैं आपके आत्मी स्वास में विर्धी होगी जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा किसी जोरत्मन ब्रक्ति को धनका धान जोरू करें नोकुरी करने वाई जातकों के लिए आज के इन सामाने रहने वाले नोकुरी में परिवर्थन का मन भी आपका हो सकता है कुछ जातकों को सट्रवाजी साथ लाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों का मन चेंचल रह सकता है अपने आपको सोचल मीडिया और मुवाइल फोन से थदूर रखे अब आपको अपने केरियर के परती सचेद भी हो जाना चाहिए स्वास्त की बातकेट आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है मन असांत भी रहेगा जो दातक पहले सी बीबार हैं उन्हें अपने स्वास्त का ज्याद ध्यान रखना चाहिए प्रेम समन्त की बात के आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक्करने से पहले सच्चाई को जानने की कोईसिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार की जहार की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज के लिए का हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग भगवारांग लकी नमर तीन रहने वाला है बात करेंगे कन्यारासि की कन्यारासिम चंत्रमा छटे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारी छेत में परिवरतन का मन भी आपका हो सकता है आज अपनी वानी की मजूरता से बहुत सारे कारियों को लिपड़ा सकते है अगर आप अपनी वानी पर आज अंकूस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आकरोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग भी आपको आज मिल सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा बरहेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्य आउत्पन न हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है व्यापार उधन की बातकर अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहाँ से पैसे वसूले की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अतिया वस्यक हो गया है इससे वरना बहुत ज्यादा हानी का सामना आपको करना पर सकता है विद्यार्थी की बातकर आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और व्यादा मेनत करने की जरुरत है स्वास्त की बातकर जिनजातकों को जोरों का दर दिया गठिया से समझे समस्या रहती है उन्हें थोरे परिसानी का सामना भी करना पर सकता है आज आपको तनावपून वातावरन में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समंद की बातकर आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे आपके प्रेम समंद में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समंदों में सोच समझकर ही आगे बरहें किसी तीसरे व्यक्ति की वज़ा से आपके प्रेम समंद में दरारुत्पन ना होने दें आज किन गेहूं से बनीवी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन करा लकी नमबर एक रहने वाला है बात केंगे तुलारासिकी तुलारासिम चंदर्मा साथमें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा भी देगा कई माइनों में आज की निए आपके लिए चुनोतियों से भाष रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई भी प्राफैसला लेना हो तो किसी अन्भावी लोग के सलाज जोड़ लें आपके मन में आज कोई नाकारत्मग विचार भी आ सकते हैं जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपके बोली गई बातों को आपके प्रतिदोंदियों दोर मोर कर पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलने से पहले साथानी बरते हैं किनी किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन बिगर सकते हैं तो यहाँ पर आपको साथानी बरतनी चाहिए आज अगर आप घर से अपने बड़े कासी बाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें कुछ समधान भी आपको मिलेगा, सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बितेगा व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार के दिश्टी से आज ही आपके लिए अच्छा रहने वाला है जो दातक व्यापार करते हैं, उन्हें व्यापार में लाब हो सकता है समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी आवेश्चता होने पर आपको आपके भाई बानों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है, नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज करने अच्छा रहने वाला है ओफिस में सहकर्मी और सीनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आपको आज लक्ष की प्राप्ती के लिए ज़्यादा मेहनत करने की आवेश सकता है ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ती होगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमे बिलकुल न रखे स्वास्ति की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जूरतक और विवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है तामबे के बरतन में आज अगर पानी पीते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फिरोजी रेंग लकी नमर साथ रहेगा बात करेंगे विश्चीकरा से की विश्चीकरासीम चंद्रमा आठ्वे स्थान में भी राजित है जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा खास करके बड़े भाई बनों से माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है परिवार में सुक सांती का माहौल बना रहेगा जिसके फ्लसुप घर में साकारातमकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लराई जहरे की योगबन है तो आपको सबसे अच्छे समन बना के रखने होंगे खास करके सगे समन्दियों से परोशियों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी आज मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भरोशा करने से पहले उसकी जाँ जोड़ करें आज आपके जिद्धी रवये की वेज़से आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो रहें सोच समझ कर ही काम लें अगर अपनी पिता और धर्मगुर की सराथ से किसी कारी को आप करते हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी व्यापार अधन की बात के आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चुनोति से घबराएं नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें आज किसी से पैसे उद्धार लेने से बिल्कुल बचें आज कर्ज लिएगे पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जो जातक नोकरिक कर रहे हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन बिगर सकते हैं आज आपके सहकर्मी आपके बड़े प्रतिदंदी साबित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से प्रजेंट करें आज आपके खर्चे में विर्धी भी हो सकती है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है अपने समय को प्रवाद करने से बचें समय का एक एक पल महत्पूर्ण है उस पल का लाव जो उठावें स्वास्त की बातकेद आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए तले भुने और मसाइलार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन्द की बात के जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का जुनाओ करने में साब्धानी बढ़ते हैं प्यार के जहार करने साथ बचें आज के गुर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं काला रंग लगी नमर 11 रहने वाला है बात केंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे रंग से रख पाएंगे जिसके फ्रसुब आपके चाहने वालों के संख्या में विर्धी भी होगी अगर आप राधनिती से जुरु है तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्थ होगा कोई पुराना फसावा रुकावा काम भी पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपका लाब मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांथिक का अनभव भी करेंगे लेकिन कुछ जातक किसी अग्यात भही से परिसान भी रह सकते हैं व्यापार हो धन की बात में चाहे व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनास्त करमचानियों का सही उग प्राप्थ होगा किसी करेभी मित्री या सगे समन्हों की मदद से व्यापार में लाप होगा आज आपके व्यापार एक प्रतिदंदी आपको व्यापार में नुक्सान पहुचाने की कुछिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिती अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान ये गारी की तलास है, उनकी तलास पूरी हो सकती है। जो आतक नोकरी कर रहे हैं, उनके लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है। आफिस में कोई नए जिमेदारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात केद विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है, जो विद्यार्थी परत्योगता प्रइच्छा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता मिल सकती है। स्वास्त की बात करेंगे आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है मानसिक सांतिक का अनभवी करेंगे प्रेम समंद की बात करेंगे प्रेम समंदों को सुधरिट बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिस तो भूल कर भी ना करें इससे वाद व्याद के स्थितियुत पर न हो सकती है जिन और विवाही जातकों को साथी की तला से उनके खोज बूरी हो सकती है आज किन दूट से बनी विचीए खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग बैगनी रंग लकी नमर साथ रहेगा बात केंगे मकर रासिकी मकर रासिम चंदर्मा आज दसमें अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपके कारी छेत्र में आपको सम्मान की पाप्ती होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोच साहन मिल सकता है अपने प्रतिजन्दियों को प्रास्त करने में आपको सफलता प्राप्ती होगी अपने घर के कारियों में आज आप वैस्थ भी रहेंगे भगवान के प्रति आपकी आस्था बरहेगी लेकिन संतान के तरफ से थोई चिंता आपको आज रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है आज आप आत्मी स्वास से भरपूर रहेंगे परंतु पिता के स्वास्ते से थरचिंतित भी रहेंगे व्यापार अधन की बातकेत आज आप में आत्मी स्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत मज़र आएंगे जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जुदा तक नोकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं तो अपने फिजुल खर्चेव पर नियंतन जोड रखें विद्यार्थी की बातकेत आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं स्वास्त की बातकेत आज आपके स्वास्त के बुद्यादा पाएंगे साथ आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्चेर आपसे कितना प्यार करता है आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग काला रंग लगी नमर तीन रहने वाला है बात करेंगे अब कुम्रासिकी कुम्रासिम चंद्रमा 11 वे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप जो मेहनत आपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको आप मिलेगा जिसके करण आपके आतमिस्वास में विर्दी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए विरेद भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संबभव है आपको कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है लेकिन अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता की प्राप्ती होगी आज आपके धहरी में कमी आ सकती जिसके कान आपके बने हुए कारी भी विगर सकते हैं व्यापार धन की बात केट आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से अपने व्यापार में विर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोतरी भी होगी जो आतक नोकरी कर रहे हैं उनके सीनिय अधिकारी उनसे परसन ने रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिल्खुल बचें अगर कोई बहुत जरुतमें व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें ऐसे पैसे आपके क्योंकि डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिती का अनभाव करेंगे तो ऐसी इस्तिती का लाव उठाव में ज्यादा ज्यादा अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्ति की बात करें आज अपने खान पान का ध्यान रखें पेट समन्दे किसी दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है तो अपने स्वास्ति का ध्यान जबूर रखें प्रेम समन्द की बात करें छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उलत सकते हैं एक दुसरे से वादवियात की इस्तितित पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के वावजूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी प्रेमिका के साथ समय बिताएं इससे आपके प्रेम समन अच्छे बनेंगे आज के लिए के चांदी के बरतान में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन कडर लखी नमर छे रहने वाला है बात के के मीन लासी की मीन रासीम चंदरबा आज 12 हुए स्थान में विराजी थै जिसके फ्रसुप जोजातक किराए के मकान में रह रहे है उनके मकान मालिक के साथ समन बिगर सकते हैं तो यहाँ पर साथानी बढ़ते हैं आज आपके संतान के तरप से आपको खोशी हो सकती है परिवार में साकारत्माग बातावान इसकन बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव हो है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वानी पर नेंतन भी रखें क्योंकि आज आपके लराई जिगरे की योग भी बन रहे है ओफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर आज उक्सा सकते है धैरी से काम ले या एक सोची समझी साजीश भी आपके खिलाब हो सकती है व्यापार उधन की बात कि आज आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है अगर आप किसी के साथ पार्टनर्शिप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाव में ले जा सकते हैं अगर अच्छी योजना बनाएंगे उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाव में बदल सकते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों का मन आज चंचल रहेगा, परहाई के लावा अन्य चीयों में समय पर बात ना करें, अपने परहाई पर ध्यान दे, सिक्छा के छेते में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पर सकता है, व्यापार, धन और विद्यार्थ स्वास्त की आज आपका मन असान्द रहेगा मेडिटेशन करना आपके लिए अच्छा रहेगा जुदा तक हाई ब्लेट पेसर डियापटी ये दिल के रोगी है उन्हें अपना ध्यान विश्यस्तवर पर रखना चाहिए प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज क की नमर चार रहेगा तो मित्र ये तो था आज के बाराव राशी का रासी फल अब जालने थे आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुलिक काल रहने वाले सुबह के पांच बच का 24 मिर्स लेकर साथ बच का आठ मेर तक इस समय में कोई भी नयाकारी आलम करेंगे तो इसमें आपको सफलतात लगेगी आज का असुब समय यानि की राहोकाल रहने वाले सुबह के आठ बच का 51 मिर्स लेकर 10 बच का 34 मिर्ट तक इस समय में कोई भी नयाकारी करने से बिल्कुल बचे हैं आपको उसमें और सफलतात लग सकती हैं दिशासुराज पूरु दिशा में पूरु दिशा में किसी भी खास प्रियोजेंस याता ना करें यहाँ आपको नुक्सान हो सकता है और सुबह खाद्याज का अध्र करने वाला है अध्रक का छोड़ा टुकर भी खाकर यातारम करेंगे कोई नयाकारी करेंगे तो उसमें आपको सफलतात लगेगी तो मित्र यह तो थाज का संपूर्ण रासिफल कल के संपूर्ण रासिफल के लिए जो रहें धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहें धर्मसिक्षा जे माता दी